हेलो गाइस, स्वागत है एक और वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप trading करना चाहते हैं, ट्रेडर बनना चाहते हैं, तो जो नए लोग हैं वो गलत फील्ड में जाते हैं। आज हम बात करने वाले हैं binary trading के बारे में। क्यों मैं binary trading नहीं करता हूं, क्यों आपको नहीं करना चाहिए, और बहुत सारे रीजंस हैं जो मैं आपको समझाने वाला हूं। सबका अलग अलग चॉइस है। अगर आपको ये अच्छा लगता है तो करिए, लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए मैं चाहूँगा कि ये binary trading आप ना करें। इसके पीछे मेरे पास बहुत ही सॉलिड रीजंस हैं और ये कोई मैं डीमोटिवेट नहीं करूँ। अगर आप binary trading से पैसा कमाते हैं तो कमाइए जी, लेकिन मैं स्टॉक मार्केट का आदमी हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ क्यों इसको नहीं करना चाहिए, ठीक है। सो binary trading क्या होता है? binary trading बेसिकली कोई एक बेसिकली एक लेट से लेट से हमारा बैंक निफ्टी है, तो हाँ, बजाय कि आप बैंक निफ्टी के फ्यूचर्स में trade करने के, आप उसके सीएफडी को ये trade करता है, यानी कि आप असली में trading नहीं कर रहे हैं, आप कंपनी के साथ trading कर रहे हैं, राइट। सो बेसिकली अगर यहाँ पे कोई फॉरेक्स पेयर है, लेट से आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं क्यों इसमें trading नहीं करनी चाहिए, राइट। सो सीएफडी क्या होता है? सीएफडी कोई रियल एसेट नहीं होता है, ठीक है, वो एक बनाया गया है कंपनी के द्वारा, और अगर लॉस होगा तो किसको लॉस होगा? कंपनी को होगा। trading में क्या होता है कि trading में सामने वाले को लॉस होता है, binary trading में कंपनी को लॉस होता है। तो अगर कंपनी को लॉस होगा तो उनके लिए बहुत बुरी बात है, उनका तो दुकान ही बंद हो जाएगा। तो वो क्या करती हैं, चार्ट्स भी रियल होते हैं, सब कुछ रियल होता है, लेकिन जो सबसे खराब बात है वो है कि यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड कम होता है। मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे ये कंपनीज, और भी बहुत सारी पॉपुलर कंपनीज हैं, और कैसे ये कंपनीज कसिनो का फॉर्मूला यूज करती हैं, राइट। सो यहाँ पे क्या है, अगर आप binomo यूज करते हैं, अगर आपने कभी लाइफ में यूज किया होगा, तो यहाँ पे सीधा सीधा है कि एक होता है बाई, एक होता है सेल। अगर आप बाई करते हैं और किसी लिमिट टाइम फ्रेम में अगर आपके वो लेवल के ऊपर रहता है तो आपको पैसा मिलेगा, लेकिन अगर आप लूज करते हैं तो आपका पैसा जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, सो दोस्तों हम वही स्क्रीन पे हैं जो सबसे पॉपुलर स्क्रीन है किसी भी binary trading का। सो यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड प्रॉब्लम है। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे देखिए, आप अस्सी रुपये रिस्क लगा रहे हैं, लेकिन अगर आप विन होते हैं, अगर आप जीतते हैं, अगर आप प्रॉफिट कमाते हैं तो आपको सिर्फ सिक्सटी रुपीज़ मिलेंगे, लेकिन अगर आप लॉस करते हैं तो आपको एटी रुपीज़ देने पड़ेंगे। यहाँ पे सबसे खराब बात यही है, और trading में ये बहुत ही खराब चीज़ होता है, राइट, कि trading में आपको क्या करना पड़ता है, मैं आपको दिखाता हूं कि अगर आप सौ रुपये का रिस्क ले रहे हैं तो कम से कम दो सौ का टारगेट होना चाहिए, डेढ़ सौ का टारगेट होना चाहिए, ये नहीं कि सत्तर रुपये का, राइट। सो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे लेट से मैं सौ रुपये का रिस्क ले रहा हूँ तो मुझे प्रॉफिट कितना होना चाहिए, कम से कम सौ रुपये तो होना ही चाहिए। यहाँ पे आपको वो भी नहीं मिल रहा है। प्लस आपको पता ही है कि trading में 90 परसेंट ट्रेडर्स लूज करते हैं। तो यही दिक्कत है कि भले और भी बहुत सारे रीजंस हैं कि इनका रिवॉर्ड मतलब विथड्रॉ नहीं होता है, डिपॉजिट में कुछ प्रॉब्लम्स आते हैं और भी बहुत सारे रीजंस हैं, एक्यूरेसी कम होती है, ना कोई डाटा होता है, ना कुछ भी होता है, वो अलग रीजन है। लेकिन जो सबसे बड़ा रीज़न यही है कि यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड खराब होता है, बहुत खराब होता है, यानी कि वन के भी नीचे जीरो के भी नीचे होता है। कि अगर मैं रिस्क ले रहा हूँ हंड्रेड रुपीज़ का तो कम से कम वन फिफ्टी मुझे टारगेट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपको कितना मिलता है, सत्तर रुपया, सत्तर रुपया, राइट, सत्तर रुपया आपको मिलता है कि भाई अगर आप जीते तो आपको सत्तर रुपया मिलेगा, अगर आप हारे तो आपको हंड्रेड रुपीज पे करने पड़ेंगे। दोस्तों जो स्मॉल ट्रेडर्स होते हैं वो यही रियलाइज नहीं कर पाते हैं और अपना सारा पैसा खो देते हैं। ये अट्रैक्ट करते हैं, सेलिब्रिटीज को प्रमोट करते हैं। मुझे भी प्रमोट किया था, लेकिन मैंने तुरंत वो रियलाइज किया कि अरे भले मेरा एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा था, भले मेरा आपको प्राइस एक्शन आता है, सब कुछ आता है, लेकिन मैंने रियलाइज किया कि अरे मेरा साथ कुछ गड़बड़ हो रहा है, राइट, रिस्क रिवॉर्ड कम है। सो यहाँ पे मैं एटी थाउजेंड, एटी रुपीज़ को मैं कर दूंगा कितना, एटी थाउजेंड। अब आपको पता चलेगा कि आप सिक्सटी फोर थाउजेंड रिस्क पे लगा रहे हैं और आपका जो प्रॉफिट है वो सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड है, राइट, यानी कि बारह हज़ार का डिफरेंस आ रहा है कि अगर आप सिक्सटी फोर थाउजेंड का रिस्क लेते हैं, लेट्स से मैंने रिस्क ले लिया और आ, ये तो वर्चुअल अकाउंट है तो कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे सिक्सटी फोर थाउजेंड का रिस्क लेना तो कम से कम टारगेट वन लाख एटी थाउजेंड होना चाहिए, लेकिन वो आपको यहाँ पे होते हुए नहीं दिख रहा है। सो ये आपका है और कोई दिक्कत नहीं है। आई थिंक ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है BINARY TRADING में। प्लस और भी बहुत सारे रीजंस हैं, लीगल इश्यूज हैं, इंडिया में लीगल नहीं है, ये सारे प्लेटफॉर्म्स बैन हैं, फिर भी क्योंकि ये दूसरे कंट्री में रजिस्टर्ड होते हैं तो चलता है, राइट। सो ये है कि अगर आपको करना है तो करो। मैं कौन होता हूँ बोलने वाला, मैं तो एक एफ एन ओ का ट्रेडर हूँ, इसका बाप एफ एन ओ, सो वहाँ पे तो और भी होता है जी, राइट। सो आई थिंक आपके ऊपर है, लेकिन ये मेरा थिंकिंग था, राइट। तो इसको क्या करेंगे जी, क्या हो रहा है ये, ये तो डेमो अकाउंट है, राइट। सो यहाँ पे आपको जाना है और इन सब चक्करों में नहीं फंसना है, स्टॉक मार्केट में रहना है। धन में अकाउंट खोलिए, स्टॉक्स बाई सेल कीजिए, पैसा नहीं डूबेगा। स्टॉक्स बहुत ही बैक्ड बाय लॉजिक्स होते हैं, इन्वेस्टर्स का पैसा होता है, बड़े बड़े प्लेयर्स का पैसा होता है। बाइनरी का भी सुना है किसी ने कोई अमीर बना है BINARY TRADING करके? कोई नहीं बना भी होगा तो कंपनी ने उसको पैसे बनाए होंगे, पैसे दिए होंगे, राइट। सो ये दोस्तों आपका रियलिटी। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा कोई मोटिव नहीं है कि मैं डिमोटिवेट करूं आपको, और मेरा कोई इसमें प्रॉफिट भी नहीं है, राइट। मेरा लॉस ये है कि मैं इन कंपनीज को बोल रहा हूँ कि हाँ जी जाओ, लेकिन अगर फ्यूचर में कंपनीज आती हैं कि हाँ सर हमारा कर दो प्रमोट, तो कर देंगे जी, जिनको करना है करेंगे। बहुत लोग आई थिंक कमाते हैं, लेकिन मैं तो प्रमोट लाइक इनकरेज नहीं करूँगा कि अगर आप स्टॉक्स में करते हैं, ऑप्शंस में करते हैं तो आप इसमें आए, राइट। सो ये था दोस्तों आज का वीडियो। कैसा लगा आपको वीडियो? आई थिंक आपका क्या विचार है प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। Thank you for watching and see you in the next video.